विकास विकास नाम उस टाइम काफ़ी चर्चा में होता है जब गांव में प्रधान पद का चुनाव चल रहा होता है। लेकिन जैसे ही चुनाव ख़त्म हो जाता है, चुनाव समाप्त हो जाता है, वैसे ही विकास नाम भी पाँच साल के लिए विलुप्त हो जाता है। तो नमस्कार, मैं गोपाल और आप देख रहे हैं roadTaknews. आज सिर्फ विकास की बात होगी, अपने गांव की का विकास, क्योंकि अपने गांव का विकास यानी कि अपने गांव का आप विकास करेंगे तो ऑटोमेटिक प्र, प्रदेश का विकास होगा और प्रदेश का विकास होगा तो वो देश स्तर पे विकास होगा, यानी कि देश का भी विकास होगा। तो सबसे पहले मैं अपने गांव के विकास के बारे में बात करूंगा, ताकि गांव में क्या-क्या चीज़ होनी चाहिए और फ़िलहाल अभी मेरे गांव में नहीं है। मैं अभी गांव में नहीं हूं, मैं उड़ीसा में हूं और उड़ीसा के गांव में मैं देख रहा हूं कि क्या-क्या विकास होता है गांव में और जो मेरे गांव में विकास नहीं है तो इस पे आप बात करेंगे। लेकिन एक बात और कहना चाहेंगे कि इस बार प्रधान पद के प्रत्याशी सावधान हो जाएं। इस बार प्रधान पद के प्रत्याशी इसलिए सावधान हो जाएंगे कि क्योंकि जो आप पैसा जमा कर रहे हैं चुनाव प्रचार के टाइम खर्च करने के लिए, मुर्गा दारू देने के लिए या किसी को पैसा देने के लिए या कपड़ा देने के लिए या पार्टी करने के लिए या चुनाव जीतने के लिए, फिर वो मत कीजिए, क्योंकि इस बार कुछ भी होने वाला नहीं है। इस बार जनता जागरूक हो चुकी है, जनता किसी का एक रुपये खाएगी नहीं, ना ही किसी से एक रुपये का खर्चा करवाएगी। चुनाव में आप प्रचार कीजिए, उसका कोई बाधा नहीं है, मना नहीं है, लेकिन आप प्रचार ही बस कर सकते हैं, ना कि किसी को पैसा देना या किसी को दारू पिलाना या किसी को मुर्गा मछली खिलाना या किसी को कपड़ा देना या किसी को कर्ज देना, ये सब बिल्कुल नहीं होगा। कहीं ना कहीं विकास नहीं होने का कारण यही है, जो प्रत्याशी लोग पहले ही चुनाव में इतना खर्चा कर देते हैं कि उसको वसूलते हैं वो पाँच साल तक, और कितना परसेंट ब्याज सहित वसूलते हैं वो ग्रामवासी खुद समझ सकते हैं। तो हालांकि आज पर्सनल अपने गांव के ऊपर बात होगा और अपने गांव के विकास के बारे में बात होगा, ताकि कोई भी चुनाव के टाइम प्रत्याशी आ रहा है आपके घर में तो उसका बात सुन लीजिए, ना कि किसी का पैसा लीजिए और ना ही मुर्गा और ना ही दारू, कुछ भी मत कीजिए। ऑटोमेटिक गांव का विकास होगा और आप उससे खुलकर लड़ सकते हैं। आप चार साल दस महीने तक अपना खुद का आप खा रहे हो, खुद का पहन रहे हो, खुद का दवा करा रहे हो, खुद का आप खर्चा चला रहे हो। अगर दो महीना कोई प्रत्याशी आपके घर में राशन दे दे रहा है, कोई कपड़ा दे दे रहा है, कोई पीने के लिए दे दे रहा है, तो क्या उससे आपका ज़िंदगी ज़िंदगी का गुजारा हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। लेकिन आपका वो चार साल दस महीने तक कितना पैसा वो आपसे, आपका हक का पैसा कितना वो प्रधान खाता है, ये आपको आइडिया नहीं है। मेरे गांव में एक ही इंसान थे जो अब इस दुनिया में नहीं रहे, उनका मुझे बहुत दुख होता है। वो असली विकास की बात करने वाले थे, बृजानंद यादव। बृजानंद यादव ऐसा इंसान थे जो हमेशा गांव के बारे में विकास की बात करते थे, जो आज हमारे इस दुनिया में हमारे बीच नहीं है। लेकिन प्रधान के कुछ कुछ चमचे उनको पागल साबित करते थे। हालांकि वो कहीं भी जाते थे तो ओरिजिनल गांव का जो विकास होना चाहिए उस पर बात करते थे। आज मैं तीस साल से देख रहा हूँ जो विकास कितना हुआ है। जिस रोड पे मैं फोर व्हीलर ले जा कर के घुमा के लेके आ जा रहा था, उस रोड पे आज बाइक भी ले जाना मुश्किल हो गया है। तो ये कहाँ तक विकास है? जिस दरवाजे पे, जिसी किसी के दरवाजे पे जाओ आप पानी पी लो, उस दरवाजे पे आप प्यासे चार घंटा खड़े रहो तब जाके कोई दरवाज़ा खोलेगा और आपको पानी देगा। रात को कहीं भी जाना रहता था, किसी के दरवाजे पे जाओ और टॉर्च मांगो और अपने खेत में जाओ या पानी चलाने या कुछ भी जाओ तो टॉर्च मिल जाता था। अभी रात को खुद अपने ही जाना रहता है तो अंधेरे में जाना पड़ता है। तो ये कहाँ तक विकास हुआ है? एक ही तालाब को, एक ही तालाब को जितने भी प्रधान आ रहे हैं, जितने भी वो प्रधान पद के उम्मीदवार जीत रहे हैं, वो उसी तालाब को कभी दो तालाब बना रहे हैं, कभी एक तालाब बना रहे हैं, उसी को बार बार बना रहे हैं और उससे कहीं ना कहीं लाखों रुपए कमा रहे हैं। उसी रोड को बार बार बनाया जा रहा है, हर बार बनाया जा रहा है और वो रोड कभी बना ही नहीं। कागज़ में बन गया है लेकिन ओरिजिनल में वो रोड नहीं बना है। कागज़ में नाली है लेकिन नाली का जो पैसा पाइप पड़ा है, पाइप वो उसी परिजन के घर से पाइप का पैसा वसूला गया है जिस परिजन के घर के सामने पाइप लगा हो। तो ये कहाँ तक विकास है? मैं जानता हूँ बहुत लोग को इस बात का बुरा लगेगा, लेकिन मैं मजबूर हूँ क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा हुआ है। जो कागज़ में काम हो गया है, हकीकत में वो रोड, वो नाली, वो, वो तालाब, वो मंदिर, वो स्कूल क्यों नहीं बना है? आखिर कहाँ जा रहा है पैसा, कहाँ जा रहा है? आप ही का पैसा है, वो ग्रामवासी का ही पैसा है जो इस टाइम वो प्रधान वसूली कर रहा है पूरा ब्याज सहित, लेकिन आपको पता नहीं चल रहा है क्योंकि आप उससे दारू पी लिए हो, मुर्गा खा लिए हो, उसके सामने आप बोल नहीं सकते हो कि मेरा काम क्यों नहीं हुआ, क्योंकि आप पहले ले चुके हो। और कुछ ही लोग लेते हैं, पूरा गांव के मुंह में ताला लग जाता है। गांव का प्रधान होना गरीब के भी हक में है, अमीर के भी हक में है। कोई ज़रूरी नहीं है कि गांव का जो बड़ा अमीर हो वही प्रधान बनेगा। प्रधान पद ऐसा है जो सब स्वतंत्र हैं, सब लोग प्रधान पद के उम्मीदवार हो सकते हैं, सब प्रधान बन सकते हैं। गांव के हर एक नागरिक का अधिकार है जो प्रधान बन सकता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि जो गांव में सबसे बड़ा अमीर हो वही प्रधान बन सकता है। आखिर हम यहाँ पे हैं, देख सकते हैं काफ़ी उसी तालाब के पास हूँ, जो मैं अभी गांव में नहीं हूँ, लेकिन इस तालाब को बार बार बनाया जा रहा है, बार बार जो उसको कोई आ रहा है तो दो तालाब बना दे रहा है, कोई आ रहा है तो एक तालाब बना दे रहा है, कोई मंदिर पे मशीन गड़वा रहा है, कोई मशीन को उखड़वा दे रहा है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। गांव का अगर विकास करना है तो अच्छी तरह से विकास कीजिए। विकास तभी होगा जब चुनाव में कोई प्रधान पद प्रत्याशी से एक रुपये खर्चा नहीं कराएगा। चुनाव में कोई भी प्रत्याशी एक रुपये खर्चा नहीं करेगा और कोई भी ग्रामवासी एक रुपये खर्चा नहीं करवाएगा, तभी गांव का विकास होगा। तो आप लोग जितने भी ग्रामवासी देखेंगे इस वीडियो को, प्लीज़ कोई भी व्यक्ति विरोध ना करे। मेरा जो बात है वो मैं बात आप तक रख रहा हूँ, बाकी आप लोग का मर्जी। लेकिन इस बार चुनाव में बिल्कुल कोई भी एक्स्ट्रा खर्चा प्रधान पद के प्रत्याशी से नहीं करवाना है और विकास अपने हक में करवाना है, विकास के लिए लड़ना है। पूरा उसके प्रूफ के साथ पंचायत बैठाकर हर महीने में एक बार उसको विकास के बारे में पूरा कागजी तौर पे उसको जांच करना है कि आखिर कितना विकास के लिए पैसा आया है और कितना खर्चा हुआ है, और आखिर ये कागज़ में ही विकास हुआ है कि हकीकत में गांव में भी ये विकास हुआ है। तो नमस्कार, धन्यवाद। अगर कुछ भी बोला हूँ तो माफ़ी चाहूँगा, लेकिन आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज़।